नमस्कार व्यूअर्स, palko ki chhav सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब जैसे ही नंदन को होश आ जाता है, नंदन ठीक हो जाता है तो तान्या के होश उड़ जाते हैं कि कहीं नंदन परिवार वालों को सच्चाई न बता दे। फिर वो काफ़ी ज़्यादा घबराई हुई होती है। नंदन को जैसे ही होश आता है तो सुरभि नंदन को सारी सच्चाई बता देती है, बता देती है कि किस तरह अंशुमन और सुमन ने तुम्हारी जान बचाई है, अंशुमन तुम्हें यहाँ पर उठाकर लेकर आया है और सुमन ने तुम्हारी सांसें वापस लौटाई हैं। तो वहाँ पर अब नंदन मांग लेता है बिग बी और सुरभि से माफ़ी, तो वहाँ पर अब सुमन से भी माफ़ी मांग लेता है। जहाँ पर सब घर आ जाते हैं, नंदन की भी घर में हो जाती है वापस एंट्री। लेकिन वहाँ पर तान्या उसे वार्न करने लग जाती है, बोल देती है अगर तुमने परिवार वालों को मेरा सच बताने की कोशिश की तो मैं तुम्हारे सारे राज पूरे परिवार को बता दूंगी। तो वहाँ पर जैसे ही महंत जी वहाँ से जाने लगते हैं, मामा जी भी उनके साथ होते हैं, तभी उन्हें रोक लेता है नंदन, बोल देता है कि पहले पूरा सच सुनकर यहाँ से जाइएगा। तो वहाँ पर सबके सामने तान्या को लेकर आता है, जहाँ पर तान्या की सच्चाई पूरे परिवार को बता देता है। तो पूरा परिवार का गुस्सा आपे से बाहर हो जाता है, जहाँ पर जो बड़ी माँ होती है उसे जड़ देती है जोरदार तमाचा। तो वहाँ पर तान्या बोल देती है पहले मेरा सच भी तो सुन लो कि मैं तुम्हें क्या बताना चाहती हूँ, मैं तुम्हें नन्दन का सच बताना चाहती हूँ। तो पूरे परिवार को बता देती है नन्दन का सच, जहाँ पर अब नन्दन की सच्चाई जैसे परिवार वालों के सामने आती है तो सब बहुत ही ज़्यादा गिल्टी फील करते हैं कि हमने किस तरह सुमन के साथ बिहेव किया और सुमन की एक भी बात पर यकीन नहीं किया, जबकि गलत नंदन था। तो वहाँ पर अब नंदन को सुरभि जड़ देती है जोरदार तमाचा, धक्के मारकर निकाल देती है घर से बाहर। सुमन और अंशुमन जैसे ही रोकने की कोशिश करते हैं तो बोल देती है कि आज हमारे फैसले के बीच कोई नहीं आएगा। तो वहाँ पर उसे भी घर से बाहर निकाल दिया जाता है।